प्रेमित्रों नमस्कार जो तिसी के कैरिकरम में आपसका स्वागत है मैं उट्रक्टर इच्छे स्रावत सबसे पहले आपको हम 2018 की अग्रिम सुबकामनाई देते हैं 2018 आपके लिए बहुत अच्छा रहे आपके जो संकल्प हैं आपके जो टार्गेट हैं वो इसमें पूरे हो ऐसी हमारी सुबकामनाई जैसा कि हम हमेशा की तरह एड़बांस में जानकारी देते हैं जिससे का आप 2018 हर मीनी के साथ से अपना प्लान कर सको यात्रा के लिए, किसी बिजिनिस की सुरुआत के लिए, कोई नए काम के लिए, साधी के लिए, बिवा के लिए, मूट के लिए, मुंडन के लिए, ग्रैप्रिवेश के लिए, गाड़ी मकान खरीदने के लिए, एजूकेशन के लिए, बिदेश जाने के लिए लगातार हम आपको जानकरी देंगे रासी ब्रिश्चिक ब्रिश्चिक रासी वालो आपके लिए 2018 कैसा रहेगा और कौन-कौन से महीने आपके लिए कैसे रहेगे वैसे तो हम हरमीनी के डेटेल जानकरी देते हैं लेकिन आपको खुस होना चाहिए या कहीने कही परिशानी है बिर्ष्टक रासी वालो आपकी रासी कोपर सनी की साड़े साथी है और ये उत्र रही है पैरों पर आ चुकी है पैरों पर आने का मतलब है कि इस समय आपको बेनिफिट मिलेगा और दीरे दीरे अब उतरता हुआ सनी आपके लिए क्या करेगा सनी के दो रासी होती है एक दस नंबर और ग्यारा नंबर मकर और कुम्ब अब लास्ट में कुम्ब का फल देगा और कुम्ब का फल देने का मतलब ये हुआ कि आपको सुखसाधन नसीब होंगे मकान भूमी जाजाद गाड़ी आप खरी देंगे इसका बेनिफिट आपको निश्चत तोर पर कहीं जरूर मिलेगा अब सनी तो उतरता हुआ आपके लिए अच्छा है इसका मतलब आपके लिए पोजिटिव रहा बात करते हैं कि आपका जनवरी का महीना ये कैसा रहने वाला है यानि आपका इस जनवरी में यानि आपकी रासी से ब्रिश्चिक रासी से बारें बाब में ब्रस्पती मूप करेगा जो लोग इंट्रेस्ट ले रहे हैं जो तिसमे सीखने में उनके लिए बहुत अच्छा है यानि वो अपने आपको खुद नसीब मान सकते हैं कि हमें ग्यान में ब्रद्दी होगी लेकिन मंगल के साथ गुरू रहेगा यहां पर तो ब्रिश्चिक वाली जो लड़कियां है या इस्त्रियां है उनके बैवाइक जीवन के लिए अठारे जनवरी तक का बक्त टफ है या थोड़ा तालमिल बठा कर रखने की दुरूरत है क्योंकि आपकी रहासी का सौमी मंगल छटे बाब का सौमी होकर के गुरू के साथ बैठा हुआ जाकर के गुरू और मंगल के युती अच्छी नहीं होती आपके सेकंड हाउस पर सोले जनवरी तक चौदे जनवरी तक सनी और सूरे रहेंगे सनी सूरी के युती भी सेकंड हाउस में अच्छी नहीं है ये आपके बैभाइक जीवन आपके परवार की डिस्टरबेंस इनको कहीं कहीं तकलिप दे रही है बढ़ाएगे 14 जनवरी को सूले रासी प्रोटन करेंगे 13 जनवरी को सुक्रमी रासी प्रोटन करेंगे सूरे रासी प्रोटन जब करेंगे मकर सक्रांती पर मकर रासी में चले जाएंगे तो 6 मिने के लिए मकर से मिधुन तक उत्राण में रहने के कारण सुबकार यहां पर सुरू हो जाते हैं लेकिन चौदे तारीक को सूरे का केतु के साथ आना सूरे केतु की युती यहां पर आना यह छोटे भाई के लिए अच्छी नहीं है चोट एक्जिनेंट लगना हाट से सम्मन्दत आपको तकलीफ आना गले चाती में तकलीफ होना आखों में तकलीफ आना ऐसा योग एक बनेगा यहां पर इस योग के कारण आपको बचाव करनी जूरुत है लेकिन यहीं पर एक कालसर प्योग भी बनेगा यह संख नादनाम का कलसर प्योग रहेगा जिसके कारण आपको थोड़ा बचाव करनी कावश रखता है यह पिता के सास्त के लिए अच्छा नहीं है सूरे आगे बढ़ेगा यानि जनवरी से लेके फरवरी तक बारह फरवरी की रात को यहीं तेरह की सुबह सिफ्ट हो जाएगा तेरह फरवरी से लेकर के और चौदे मार्च तक सूरे कुमरासी में रहेगा सूरे केरियर का सौमी अपने केरियर को देखेगा जाब के लिए काफी अच्छा है सुक साधनों के लिए भी अच्छा है कभी कभी मार्चे साथ तनाब रहेगा लेकिन फिर भी सूरे सरकारी कामों को मजबूती देता है सरकारी कामों में हमें अग्रसर करता है तो इस पिरिड में आप 13 फरवरी से लेकर चौदे मार्च के बीच मगर कोई सरकारी काम करना चाहते है तो अच्छा है जाब के लिए भी अच्छा है प्रमोसन के लिए भी अच्छा है 14 मार्च से लेकर के और 14 अपरेल तक यहां सूरे मीन रासी में रहेगा पुत्र संग्तान प्राप्थ होने का योग डप्टर एज्यूकेशन कम्टेटिव एक्जाम के लिए बहुत अच्छा है लेकिन गर्बती माला को थोड़ा साथधान रहना पड़ेगा क्योंकि सूरे जब जिस बाद में बैठता है अगनी कारक होने के कारण गर्बनर्श की संबावनों बढ़ी रहती है अप्रेल से लेकर माई तक चौदे अप्रेल से लेकर के पंदरा माई के बीच में सूरे उच्छ रहेगा आपके केरियर का स्वामी उच्छ है और उच्छ होने का मतलब ये रहा का आपको मान सम्मान के उच्छ इस्थर पर रहेंगे छटे भाव में रहकर के प्रसंड होता है दुस्मन को आपको चल देंगे मुकदमे में आपको बेजाय प्राप्त होगी सस्त्रू आप से दबे रहेंगे आपकी वाबा होगी यनि पंदरे मजी तक का फे़़धिय आपके लिए काफी अच्छ रहेगा पंदरे मजी के बाद में और पंदरे जूम तक ये आपके विवाशतान पे रहेगा पत्री के साथ प्रेमका के साथ लिवेन रिलिसन में कहिने के तोड़ी से तकलीफ का सामने करना पड़ेगा साबदान रहने की जरूरत है उसके बाद स्टम भाब में सूरह अच्छा नहीं है जॉब में परिशानी रहेगी जुलाई के अंदर और जुलाई से अगस्त के बीच में बाकिस्तान पर राओ के साथ रहेगा यहां एक तकलीफ है यहां कहीं नहीं हाट से सम्दित पता को तकलीफ आएगी अगस्त से और सेप्टमबर तक सुरहासी में रहेगा मान सम्मान बढ़ेगा बहुत जबरदस प्रोग्रेस होगी प्रमोसन होगी सरकारी नोखनी के योग बनेंगे और उसके बाद नवंबर तक यानि सोले से लेकर के अप्टूबर से नवंबर के बीच में नीच रहेगा यहां आपके लिए तकलीफ दे है जाब में परेशानी छूट सकती है अगस्त से लेकर के और सेप्टम्बर के बीच में काफी अच्छा है उसके बाद अप्रैल से लेके मई के बीच में भी अच्छा है तो कुछ कोर्संस आपके लिए च्चे हैं जिनमें बहुत अच्छा कर सकते हैं मित्रो यह था बिश्चिक राशी का फलादेस आपके भी कोई समिशा तो आप अपन में लेकर गे मुझे मिल सकते हैं अपनी कुल्ली दिखा सकते हैं वास्तु चेक करवा सकते हैं पूजा पठ के संपर कर सकते हैं अब इस समय आप से आत लेने का अगले एपिसोड में यह अच्छी क्वालिटी के नगल लेना चाहते हैं पूजा पार्ट करवाना चाहते हैं तो आप मुझे निम्र टिल्भूंग का संपर कर सकते हैं फॉन नमबर है 9212-96090 98111-244-156